Welcome friends to my YouTube channel. आज हम मुग़ल सल्तनत के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आपको पता है कि हमने पहले अठारह का रिवोल्ट पढ़ा था, पर ब्रिटिशर्स का अगर बेस देखा जाए तो सेवनटीन सेंचुरी से शुरू हो जाता है। तो इसीलिए हमें पहले मुग़ल जो एम्पायर है उसका पूरा कॉन्सेप्ट कंप्लीट करते हैं हम, फिर उसके आगे बढ़ेंगे। तो फिर चलिए शुरू करते हैं Mughal empire. Mughal empire Mughal empire में अगर हम शुरू करें तो शुरुआत हमारे बाबर से होती है। यानी कि बाबर जब इंडिया में हुआ, आया वो 1526 में, उस टाइम से, लेकिन फिर भी उसका थोड़ा सा बैक हमें जानने की ज़रूरत पड़ती है। तो बाबर, जिसका जन्म 14 फरवरी 1483 में हुआ था और डेथ उसकी 26 दिसंबर 1530 में हुआ था। उसका फुल नेम ये ध्यान रखिएगा, ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था, ठीक है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बाबर कह देते हैं, ठीक है। उनके पिता का नाम उमर शेख मिर्ज़ा, ठीक है, मिर्ज़ा इनका टाइट जो उपाधि थी वो थी, ठीक है, वैसे उमर शेख मिर्ज़ा। और माता जी का नाम कुतलुग निगार खानम था, ठीक है, कुतलुग निगार खानम। जो बाबर थे तैमूर की तरफ से वो पाँचवें वंशज थे, ठीक है, और माता की तरफ से जो माता जो थी उनकी मंगोलाइट थी, तो वो उनके चौदहवें वंशज थे, ठीक है, बाबर। बाबर का जन्म कहाँ हुआ? फरगना, फरगना जो कि सेंट्रल एशिया प्रेजेंट है, हम इसको उज़्बेकिस्तान कह सकते हैं, ठीक है। जब बाबर 11 ईयर का था तभी उसके पिता की मृत्यु हो गई और फरगना का राज्य चलाने की जिम्मेदारी किस पर आ गई? बाबर पर। बाबर की नज़र हमेशा अपने पूर्वजों की भूमि जो कि समरकंद थी उस पर थी, जहां उसके चाचा, कौन थे चाचा? अहमद मिर्ज़ा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में कि उनके चाचा का नाम क्या था, बाबर के चाचा जी का नाम क्या था, तो उनके चाचा का नाम अहमद मिर्ज़ा था। राज कर रहा था। उसने चौदह सौ छियानवे से 1512 तक, उसने मतलब बाबर ने चौदह सौ छियानवे से पंद्रह सौ बारह, पंद्रह सौ बारह तक समरकंद पर बार बार आक्रमण किया और इस प्रक्रिया में समरकंद तो दूर उसके हाथ से बेचारे के फरगना भी जहां पर वो शासन कर रहा था वो भी उसके हाथ से निकल गया। ये अब एक खाना बदोश की जो जब कहते हैं ज़िंदगी, वो जीने के लिए मजबूर हो गया था। फिर 1504 में थोड़ा कंडीशन चेंज हुआ, उसने काबुल पर विक्ट्री की। उसके बाद 1507 में कांधार पर, पर विजय प्राप्त किया। उसके बाद इसने पादशाह, इंपॉर्टेंट है, कब ये हमेशा पूछा जाता है कि पादशाह की उपाधि किसने ली थी। तो किसने ली थी? बाबर ने, ठीक है? बाबर ने भारत में पाँच प्रमुख आक्रमण मतलब आक्रमण तो आक्रमण नहीं कह सकते इसको कई बार, एक बार इनविटेशन मिला और दो चार बार इसने खुद से ट्राई किया, पाँच बार इसने ट्राई किया था इंडिया पे। 1524 का जो आक्रमण का निमंत्रण था वो किसके द्वारा गया था? दौलत खान लोधी। कौन था ये? पंजाब का गवर्नर था ये, ध्यान रखिएगा, ठीक है? तथा राणा सांगा ने दिया। राणा सांगा के विषय में कंफ्यूजन इसलिए है, मुझे कोई कंफ्यूजन नहीं है, ना किसी और हिस्टोरियन को, लेकिन ये एक टॉपिक यहाँ पर है जिसमें राणा सांगा के जो निमंत्रण का विवरण है वो सिर्फ़ बाबरनामा में ही है और कहीं पर नहीं मिला, यानी कि जो बाबर ने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी है उसी में कहा है कि उसको निमंत्रण राणा सांगा से भी मिला था, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा आप। अब इसका जो फ़र्स्ट एक्सपीडिशन था, फ़र्स्ट एक्सपीडिशन कब हुआ? 1519, 1519 में, और इसमें पहली बार गन पाउडर का प्रयोग किया गया। बाबर ने बाजौर को जीत लिया। कौन से एरिया को? बाजौर को। दूसरी जो चढ़ाई थी, सेकंड एक्सपीडिशन, वो भी सेम ईयर ही था, और ये भी, ये किसके खिलाफ था? यूसुफज़ई एक जाति थी, ठीक है, ग्रुप था एक, उसके खिलाफ ये चढ़ाई की गई थी। Third expedition, third expedition in 1520, 1520 में। इस दौरान क्या हुआ, इसने सियालकोट और सैयदपुर पर कब्जा करने की, हमला करने की कोशिश की या हमला कर भी दिया था, लेकिन इसको बीच में ही छोड़कर जाना पड़ा। क्यों जाना पड़ा? क्योंकि शाह बेग अर्गुन, शाह बेग अर्गुन के द्वारा काबुल पर चढ़ाई कर दी गई थी, ठीक है। काबुल पर चढ़ाई का मतलब जो इसका क्षेत्र था वहाँ पर चढ़ाई कर दी गई थी, तो इस कारण बाबर को बीच में ही ये एक्सपीडिशन छोड़ के वापस काबुल जाना पड़ा था। चौथी चढ़ाई यानी फोर्थ एक्सपीडिशन 1524, कई बार यहाँ पे दिया जाता है कि 1523, 23, 24 आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। इस दौरान क्या हुआ था, बाबर को आपने पहले ही पढ़ा था, अभी पढ़ाया है कि दौलत खान लोदी ने इसको इनविटेशन दिया था। बाबर को चौथी जो एक्सपीडिशन यानी कि 23, 24 में जो शुरू हुआ, इस बाबर का प्लान ये था कि आलम खान जो कि इब्राहिम लोदी का चाचा था, उसको यहाँ पर दिल्ली की सत्ता को सौंप दी जाए और इसके बदले बाबर को आलम खान पंजाब का प्रांत देता। और इस, इसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि जो दौलत खान जो था, दौलत खान, उसने भी यहाँ पर बाबर को जो लाहौर वाला एरिया था, वो उसे सौंप दिया। ठीक है? तो ये था फोर्थ एक्सपीडिशन। अब फिफ्थ, सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो कि हम कहते हैं कि भारत में दिल्ली जो ये भारत में मुग़ल सल्तनत की जो स्थापना हुई या शुरुआत हुई, ये इसी टाइम से शुरू हम कह सकते हैं। ये था पानीपत की पहली लड़ाई बिटवीन इब्राहिम लोदी एवं बाबर। किसके किसके बीच में? इब्राहिम लोदी एवं बाबर के बीच में। पहली बार, बाबर ने पहली बार यहाँ पर अग्नि शस्त्रों का और तोपों का जिसको कह सकते हैं हम, इसका प्रयोग यहाँ पर करना शुरू किया। अग्नि अस्त्रों का, तोप का, इसमें कहते हैं हम तुल, तुगलमा नुमा एक ये है, वर्ड है, वो उसका उसने प्रयोग शुरू किया, ठीक है। इब्राहिम लोदी दिल्ली का पहला सल्तनत था इस पानीपत की पहली लड़ाई में, और जो कि शासन, शासक था जो कि युद्ध भूमि में मारा गया था। और इसके पानीपत की पहली लड़ाई में इसके जो बाबर के जो तोपची थे उनका नाम था अली एंड मुस्तफ़ा, ठीक है। ये आप ध्यान रखिएगा कि क्या नाम था, अली एवं मुस्तफ़ा। इसके तोपची का नाम अली एवं मुस्तफ़ा, ठीक है। ये कौन थे इसके? तोपची थे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम देखते हैं कि दिल्ली सल्तनत जो था, मुगल सल्तनत नहीं, दिल्ली सल्तनत जो था, ये इसका बहुत ब्राइट जो था पास था। ग्यारह सौ बिरानवे में तराई के युद्ध में जिस दिल्ली सल्तनत ने जन्म लिया, उसे सन 1526 में पानीपत के मैदान में आखिरी सांस ली, यानी कि पानीपत के जो युद्ध हुआ उसमें यहाँ पर दिल्ली सल्तनत फिनिश हो गया, ठीक है। अब यहाँ से शुरू क्या हुआ, मुगल सल्तनत की शुरुआत हुई। खानवा का युद्ध, बैटल ऑफ खानवा, ये कब लड़ा गया? 1527 में। बैटल ऑफ खानवा क्या था? बाबर ने मेवाड़ का राजा, जो आपको पहले ही यहाँ पे हमने डिस्क्राइब किया था कि राणा सांगा के बारे में, बाबर ने मेवाड़ के राजा राणा सांगा को खानवा गांव, जो कि राजस्थान के भरतपुर जिले में है, वहाँ पर हराया था। और इस हराने के बाद इसने, बाबर ने गाजी की उपाधि ली थी। किसकी? ये ध्यान रखिएगा, ये पूछ लेते हैं कि गाजी की उपाधि बाबर ने कब ली, और इसका मतलब क्या होता है? काफिरों को मारने वाला, ठीक है। नंबर टू, चंदेरी का युद्ध। चंदेरी का युद्ध, बैटल ऑफ चंदेरी, और ये कहाँ पर है? वैसे चंदेरी आपको पता होगा, बहुत इजी है, मध्य प्रदेश में है। और इस युद्ध में बाबर ने मेदिनी राय को हराया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये पूछ लेते हैं कि किसको हराया था, मेदिनी राय को हराया था। घाघरा का युद्ध पंद्रह बैटल ऑफ़ घग्गर। ये भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर बाबर सिर्फ़ अकेला था और अफगान जो थे यहाँ पे बंगाल, बिहार, इन सब की सेना साथ में थी यहाँ पर, ठीक है? ये अफगान सेना, बंगाल और बिहार की संयुक्त सेना जिसमें यहाँ पे इंक्लूड किया गया था, ये साथ में लड़ रहे थे बाबर के अगेंस्ट, ठीक है? और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह युद्ध जल एवं थल दोनों जगह लड़ा गया था। ये ध्यान रखिएगा कि ये युद्ध जल एवं थल दोनों जगह पर लड़ा गया था। इसके बाद क्या हुआ? बंगाल के शासक नुसरत शाह, बंगाल के शासक कौन थे? नुसरत शाह से संधि कर उसके राज्य की संप्रभुता को स्वीकार किया, ठीक है? और यहाँ पे नुसरत शाह ने ये एग्रीमेंट पे कहा कि साइन किया कि भाई साइन नहीं, हम ये एग्रीमेंट में कहा कि हम बाबर के जितने भी दुश्मन है उसको यहाँ पर पनाह नहीं देंगे अब, ठीक है? इसके बाद यहाँ पर एक उपाधि लेते हैं फिर से हमारे बाबर जी कलंदर की। अब वो कलंदर क्या था, मतलब क्या था? उदारता के कारण लोगों ने दी थी इनको, इन्होंने खुद नहीं ली थी, इनको कलंदर की उपाधि दी गई थी, ठीक है? ये इंपॉर्टेंट है। कलंदर किसके द्वारा? लोगों के द्वारा दिया गया था, इन्होंने खुद नहीं ली थी। अब इनकी बुक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने अपनी बुक ऑटोबायोग्राफी खुद ही लिख दी थी ताकि इनके बच्चों को परेशानी ना हो। <laughs> तुजुके बाबरी, इसको बाबरनामा भी कहते हैं, ठीक है? लेखक कौन थे इसके? बाबर, ठीक है? भाषा क्या थी? तुर्की, ठीक है? अब बाद में अब्दुल, ये अब्दुल है, अब्दुल हो गया, अब्दुल रहीम खाने खाना ने बाबरनामा का फारसी भाषा में अनुवाद किया, ठीक है? अब्दुल रहीम खाने खाना, ये आपको याद पता होगा, अब्दुल रहीम खाने खाना कौन थे? अकबर के नाइन जेम्स यानी कि नौ रत्न में से एक थे, ठीक है? अब्दुल रहीम खाने खाना ने बाबरनामा का फारसी भाषा में अनुवाद किया, ठीक है? अब इनकी मृत्यु, ये इन्होंने जितना टाइम इंडिया में स्पेंड किया, सारे जितने भी इन्होंने बैटल किए सब में इन्होंने विक्ट्री ली थी। अब इनकी डेथ 26 दिसंबर 1530 को हुई थी। कहाँ पर? आगरा में, ठीक है, आगरा में हुई। परंतु जो इनका मकबरा वहाँ था, आगरा में था, बाद में उसको काबुल, जो कि इनका खुद का क्षेत्र था, वहाँ पर हस्तांतरित कर दिया गया। इनकी इच्छा थी कि मेरे मकबरे को काबुल में ही रखा जाए, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो। अगर फ्रेंड अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.